नमस्कार, मैं हूं सौरभ द्विवेदी और आप देख रहे हैं The Lallantop dot com. जिंदगी की शुरुआत नींद से उठते हैं, दिन की शुरुआत होती है। शुरुआत होती है तो नजर अखबारों पर जाती है। आप कितना भी अपने आप से कहें कि आज एक फ्रेश स्टार्ट लेते हैं सारी स्वस्थ आदतों के साथ, जब नजर अखबारों पर पड़ती है तो मन खिन्न हो जाता है। बालकनी में लगे गमलों की नई उगी पत्तियां धूमिल लगने लगती हैं, सूरज का उजास फीका पड़ने लगता है, क्योंकि बार-बार लगातार हमें बताया जाता है कि हम भारत के नागरिक हैं, हमें बताया जाता है कि हमारे ये अधिकार और कर्तव्य हैं, और फिर बताया जाता है कि आज के रोज हमारे भारत में क्या हो रहा है। हमारा भारत जिसके माथे पर जम्मू कश्मीर है, जहां एक 8 साल की बच्ची को दरिंदगी के साथ 4 दिनों तक एक देवस्थान में इसलिए रौंदा जाता है क्योंकि उस बच्ची की बिरादरी को गांव से बेदखल करना है, और कानून की रखवाली करने वाले, काले कोट पहनने वाले पूरी बेशर्मी के साथ हाथ में तिरंगा लेकर न्यायालय में प्रदर्शन करते हैं ताकि उस बच्ची के रेप और कत्ल की जांच करने वाली SIT अपनी चार्जशीट दाखिल न कर पाए। उसके नीचे आता है पंजाब, जहां बदलाव के नारे के साथ एक कप्तान प्रदेश का कप्तान बना और जिसके डीजीपी सार्वजनिक रूप से लड़ते हैं, एक पुलिस वाला दूसरे पर इल्जाम लगाता है ड्रग माफिया के बचाव का। उसके बाद बारी आती है दिल्ली की। दिल्ली जहां कोई पकौड़े बेच रहा है, कोई छोले भटूरे बेच रहा है, और दोनों ही दलों को अपनी बेशर्मी छिपाने के लिए गांधी की मूर्ति मिल गई है, जहां पर कुछ चमकदार कागजों पर कुछ इबारतें लिख दी जाती हैं और एक ढोंग होता है, एक प्रदर्शन होता है, जिसे पूरे देश तक पहुंचाने के लिए टीवी के कैमरे चमकने लगते हैं। कुछ और नीचे उतरते हैं, नक्शा अभी जारी है। अब बारी उत्तर प्रदेश की है, जहां पर एक दलित को पूरी पुलिस सुरक्षा के साथ यह बताया जाता है कि प्यारे लाल, तुम अपनी बारात ले जाओगे, सम्मान के साथ ले जाओगे, लेकिन हमारे बताए रास्ते से ही ले जाओगे, क्योंकि अगर तुम अपनी मर्जी का रास्ता चुनोगे तो इस प्रदेश की न्याय व्यवस्था को खतरा पहुंच जाएगा। वैसे भी दलितों से न्याय व्यवस्था को आजकल बहुत खतरा हो रखा है। सिर्फ दलितों को ही क्यों, उनके प्रतीकों को भी। कोई डर से भरा हुआ उन्हें नारंगी कर रहा है, कोई उस डर के ऊपर एक नई इमारत पोत रहा है, अपनी राजनीति की एक नई इमारत बना रहा है और नारंगी रंग को नीले रंग में बदलकर अपनी चुनावी संभावनाओं को मजबूत करना चाह रहा है। आगे बढ़ते हैं, लखनऊ नजर आ रहा है नक्शे पर। लखनऊ से ज्यादा दूर Unnao नहीं है, एक घंटे का सफर है। एक घंटा वो समय है जो कोर्ट ने दिया था योगी आदित्यनाथ की माननीय सरकार को।
माननीय सरकार से आपको उत्तर प्रदेश के डीजीपी की वो प्रेस कॉन्फ्रेंस याद आई जिसमें रेप के आरोपी विधायक को बार-बार माननीय कहा जा रहा था। कहा भी जाना चाहिए, ये बदले समय की कहानी है, ये बदलते भारत की कहानी है, जहां माननीय के दायरे नए सिरे से रचे जा रहे हैं। उन माननीय और उनके समर्थकों की बेशर्मी और दबंगई का एक नमूना आपको दिखाएंगे। उन विधायक की कहानी सुनाने के लिए ही तो ये वीडियो रच रहा हूं, पर उससे पहले देश के कुछ और हिस्सों पर नजर डाल लेते हैं। आगे बढ़िए, पश्चिम बंगाल है, यहां पर भी सत्तारूढ़ दल की गुंडई है। टीएमसी के लोग हैं जिन्हें लगता है कि वो सालों लेफ्ट वालों से पिट कर आए हैं, इसलिए अब पीटने की उनकी बारी है। अब पंचायत के चुनाव में उनकी दबंगई जारी है। उससे नीचे आइए, छत्तीसगढ़ है, धान का कटोरा कहा जाता है, लेकिन ये सब बातें भूगोल की किताबों में अच्छी लगती हैं। अच्छा बीजापुर भी लगता है, लेकिन तभी तक जब तक जमीन पर आपका पैर उस जगह ना पड़े जहां नीचे बारूदी सुरंग बिछी है। और लोगों को डर है, लोगों को डर है कि प्रधानमंत्री आए तो डर ना जाएं, इसलिए उनके डर को दूर करने के लिए सुरक्षा के चाक चौबंद इंतजाम हैं। तो क्या हुआ जो इंतजा-, इन इंतजामों की खातिर लगातार हर हफ्ते अखबार में सिंगल कॉलम ही सही पैरामिलिट्री के जवान मारे जाते हैं, जवान मारे जाते हैं, वो कार्रवाई करते हैं तो नक्सली मारे जाते हैं। ये सिलसिला साल दर साल चल रहा है। कभी कड़ी निंदा होती है, कभी मानवाधिकारों का हनन होता है, नहीं होती है तो जमीन के नीचे बोई जा रही बारूद में कमी की कोई खबर। और नीचे आइए, राजस्थान है जहां के किसान जब तक जयपुर पहुंचते हैं महारानी को उनके वायदे की याद दिलाने के लिए। फिर उसके नीचे गुजरात है जिसके चमकीले मॉडल को बेचकर एक मुख्यमंत्री प्रधानमंत्री बन गया, और उसी गुजरात में उस मॉडल का विरोध करते करते तीन नेता राष्ट्रीय राजनीति में चमकने की कोशिश कर रहे हैं। महाराष्ट्र है जहां के फफोले लगे पैरों ने पता नहीं देश की अंतश्चेतना को कितना झकझोरा। और सबसे नीचे तमिलनाडु है, तमिलनाडु जिसका इकलौता डर आज ये था कि आगत प्रधानमंत्री को कितने भगवा और कितने काले झंडे दिखाए जाएंगे। तमिलनाडु में गुस्सा है, गुस्सा एक तो शाश्वत है, गुस्सा इस बात का है कि संख्या में सिर्फ ज्यादा होने की वजह से हमेशा उत्तर भारत के नारे, उत्तर भारत के मुद्दे ही उत्तर भारत की या कि पूरे भारत की सियासत को कैसे तय करते हैं। गुस्सा इस बात का है कि माननीय, ये दूसरा माननीय है और इसमें भी आस्था बची हुई है, हालांकि इस आस्था पर भी अंदर से ही चोट आ रही है कि माननीय सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बावजूद कावेरी वाटर मैनेजमेंट बोर्ड क्यों नहीं बन रहा है? सब जगह सियासत है, सब जगह चुनाव है, सब जगह वोटर हैं और उन वोटरों को बरगलाने के लिए सब जगह नेता हैं। ये नेता कितने बेशरम हैं, ये नेता कितने मजबूत हैं, ये आप अगले वीडियो में देखिए। देखिए और अपने भीतर थोड़ा सा सात्विक किस्म का डर, अगर थोड़ी सी मिट्टी बची है, थोड़ी सी नमी बची है, तो उसके भीतर कहीं एक बिरवा रोप के देखिए, देखिए कि क्या अभी भी उम्मीद, क्या अभी भी ऊष्मा की कोपल खिलनी बाकी है। ये विधायक, ये माननीय विधायक जिनका नाम कुलदीप सिंह सेंगर है, जो बहुत ही सभ्य और माननीय तरीके से विक्टिम के पिता को धमका रहे हैं, आपस में बात सुलझाने की कोशिश कर रहे हैं, पर वो पूरा देश देख चुका है। मैं माननीय विधायक की दूसरी सफाई दिखाना चाहता हूं।
मैं रेप का आरोपी नहीं हूँ, मैंने कोई ऐसा कार्य नहीं किया है, लेकिन हमारे मीडिया के साथियों ने, कुछ लोगों ने साजिश करके मेरे खिलाफ दुष्प्रचार किया है और किसी राजनीतिक व्यक्ति के लिए जो दुष्प्रचार किया गया है वो उन, उसकी स्थिति के लिए बहुत खराब है। जिन लोगों ने साजिश की, जिन लोगों ने इस साजिश को अंजाम दिया, जो लोग आज चैनलों पर बातें कर रहे हैं, उनका किसी ने इतिहास नहीं देखा, उनका कृत्य क्या है, किस तरीके से साजिश की गई, हमको रेप का आरोपी बना दिया। हमने अपने राजनीतिक जीवन में, सामाजिक जीवन में कभी कोई ऐसा कार्य नहीं किया। मैंने आपके चैनल के माध्यम से पहले भी कहा था कि मैं भारतीय जनता पार्टी का कार्यकर्ता हूँ, न्यायिक व्यवस्था का सम्मान करता हूँ, गरीब कमजोर लोगों की मदद करता हूँ। राष्ट्रीय अध्यक्ष जी हमारे आज आए थे, उनका जो निर्देश होगा, हमारे प्रधानमंत्री आदरणीय योगी आदित्यनाथ जी का जो निर्देश होगा और शासन का जो भी निर्देश होगा, हम उसका पालन करेंगे। हम कहीं नहीं जा रहे थे, हमसे तो आपके मीडिया के साथियों ने कहा विधायक भाग गए, विधायक वहां चले गए। न विधायक कहीं भागे हैं और न मुझे भागने की कोई आवश्यकता है। सत्य, सत्य की राह पर चल रहा हूं।
आपको ये आशंका है कि SIT की जो रिपोर्ट है वो आपके खिलाफ आई है, तमाम मामले?
हमको कोई आशंका नहीं है, हम कतई अपने खिलाफ SIT की रिपोर्ट तो मान ही नहीं रहे। हम तो आप लोगों को मान रहे हैं कि आप लोग जो रिपोर्ट बना दें उसी रिपोर्ट पे मैं चलना चाहता
सरकार ने रिपोर्ट दी है ना, प्रशासन ने दी है, बाकायदा SIT ने रिपोर्ट।
हूं। मुझे कोई जानकारी नहीं, मुझसे किसी ने नहीं कहा। आपके चैनल के साथियों ने कहा कि विधायक भागे हैं, विधायक कहीं चले गए हैं, विधायक कहीं छिपे हैं। न मैं कहीं छुपा हूं, मैं तो सबके बीच में हूं और मैं कुछ नहीं चाहता हूं। मैं तो केवल अरे यार, तुम, तुमको इसलिए तो नहीं बुलाया तुमने।
कुलदीप सिंह संघर्ष करो।
जी कुलदीप सिंह, तुम संघर्ष करो। अरे यार, तुमको इसलिए तो नहीं बुलाया था, चलो कोई बात नहीं।
कोई बात नहीं, कोई बात नहीं कि सत्तारूढ़ दल का विधायक अपने लाव लश्कर के साथ राजधानी में एसएसपी के बंगले में रात में घुस जाता है और अपनी चौधराहट दिखाते हुए ये कहता है, मीडिया में खबर चल रही है, मैं फरार हूं, मैं आपके सामने पेश हूं। कोई बात नहीं अगर एक रेप का इल्जाम लगाने वाली लड़की के पिता की रात में थाने में अचानक बड़ी आंत फट जाती है और लोगों को पता चलता है कि पेट में दर्द हो रहा है और सुबह तक वो मर जाता है। कोई बात नहीं अगर विधायक का भाई एक गांवदार को, अपने गांव के व्यक्ति को बेरहमी से पीटता है और फिर जब उसको मेडिकल के लिए पुलिस ले जाती है तो वहां पर भद्दे और अश्लील किस्म के कमेंट किए जाते हैं। कोई बात नहीं जो सख्त दिखने वाली योगी आदित्यनाथ सरकार सिपाहियों को बर्खास्त करती है, थानेदारों को बर्खास्त करती है, सीओ को बर्खास्त करती है, अधिकारियों को, उन अधिकारियों को जिनकी मेडिकल की जांच की जिम्मेदारी थी उनको बर्खास्त करती है। कोई बात नहीं, विधायक जी के भाई को तो गिरफ्तार कर लिया, कोई बात नहीं, हाई कोर्ट में फटकार लगी, जब तक पुख्ता सबूत नहीं होंगे माननीय विधायक को कैसे गिरफ्तार किया जा सकता है। ये वही सरकार है, ये वही डीजीपी हैं जो आज कोर्ट की प्रोसीडिंग की दुहाई दे रहे हैं, लेकिन जिनके जिले में तैनात कप्तानों की बहादुरी, उनके शौर्य के किस्से रोजाना जो स्थानीय अखबारों के पन्ने हैं उस पर छाए रहते हैं। मुठभेड़ हुई इसको गोली लगी, मुठभेड़ हुई उसको पकड़ा गया, एनकाउंटर में इतने हजार का इनामी बदमाश गिरफ्तार, एनकाउंटर में इतने लाख का इनामी बदमाश मारा गया। बदमाशों की अब खैर नहीं। और विधायक वो तो माननीय हैं। क्या कह रहे थे माननीय विधायक? बोले मेरा इतिहास, कुलदीप सिंह सेंगर का इतिहास, लॉ एंड ऑर्डर की इज्जत करते हैं, अध्यक्ष जी के निर्देश का इंतजार कर रहे हैं। कुलदीप सिंह सेंगर जिन पर पुलिस पर, जिनके परिवारजनों के ऊपर इल्जाम लगा था फायरिंग करने का, जिन पर और जिनके परिवारजनों पर पत्रकार की पिटाई का इल्जाम लगा, जिनके ऊपर किडनैप का इल्जाम लगा, बाद में क्या होता है, मामला रफा दफा होता है और माननीय विधायक जी का ये जवाब होता है कि मैं पाक साफ बरी निकला। कुलदीप सिंह सेंगर जो अपने आप को BJP का कार्यकर्ता बता रहे हैं, लेकिन मैं घड़ी के कांटे को एक चक्कर भी पूरा घुमा दूं तो कुलदीप सिंह सेंगर के माथे का भगवा तिलक सर की लाल टोपी में तब्दील हो जाता है, क्योंकि कुलदीप सिंह सेंगर 10 बरस तक सपा के विधायक थे और अगर 10 साल और कांटा घुमा दूं तो कुलदीप सिंह सेंगर की लाल टोपी फिर से माथे के तिलक में बदल जाती है, लेकिन इस बार तिलक का रंग भगवा नहीं नीला है, क्योंकि 10 बरस के पहले कुलदीप सिंह सेंगर विधायक थे, बसपा के विधायक थे, माननीय थे। कुछ और पीछे लौटता हूं तो कुलदीप सिंह सेंगर के नाम के आगे कांग्रेस लिखा नजर आता है, लेकिन ये वो कांग्रेस नहीं है जो कभी छोले भटूरे खाती है, कभी उपवास की बात करती है। ये वो कांग्रेस है जो लोकतांत्रिक होने का दावा करती थी और जिसके मुखिया नरेश अग्रवाल इतने लोकतांत्रिक हुए कि अपने सबसे ज्यादा इस्तेमाल किए जाने वाले लोकतांत्रिक अधिकार दल बदल के चलते अब सत्तारूढ़ भाजपा में आ गए हैं। कुलदीप सिंह सेंगर लोकतांत्रिक कांग्रेस के नेता गंगा बख्श सिंह के खास हुआ करते थे। कुलदीप सिंह सेंगर की ये तेवर हिंदुस्तान के सामंती वर्ग के उस तेवर की तरह हैं जो आजादी मिलने के बाद भी थोड़ा छला हुआ महसूस करता है। इसलिए नहीं करता है कि उन्हें उसके हिस्से के हक नहीं मिले, इसलिए महसूस करता है कि बाप दादाओं के जमाने से पीढ़ी दर पीढ़ी जमीन पर कब्जा, न्याय व्यवस्था पर कब्जा जो सामंती शासन चला आ रहा था उसमें कुछ कटौती हो गई है और इसलिए फर्क पड़ता है, इसलिए काम नहीं चलेगा, काम चलने का वक्त बीत गया है। एक जगह पढ़ रहा था कि मीडिया का काम भौंकना है और अगर भौंकने के बाद भी जिनको जागना है वो नहीं जागें तो मीडिया, न्यायालय, इन सब का काम काटना भी है। अब लगता है कि उसी का समय आ गया है। देखिए माननीय विधायक, देखिए माननीय विधायक के समर्थकों के तेवर मीडिया से बात करते हुए, पुलिस, पुलिस के पास जाते हुए 11 अप्रैल रात 11:30 बजे दीपक कुमार का आवास, पहले 10 गाड़ियां पहुंचती हैं, फिर 5, फिर 5। ऐसा लगता है कि विधायक किसी किस्म का शक्ति प्रदर्शन करने पहुंचे हैं। विधायक कुलदीप सिंह सेंगर जो जनवरी 2017 में भारतीय जनता पार्टी में आए, दूसरे विधायक अनिल सिंह उसी Unnao जिले के, जिनकी प्रतिबद्धता बसपा के लिए थी, प्रतिबद्धता चुनाव जीतने और उसके एक साल बाद तक रही, लेकिन जब राज्यसभा के चुनाव आए तो प्रतिबद्धता बदल गई। कमल का फूल सबसे बड़ी मजबूती नजर आने लगा, या फिर यूं कहें कि स्थानीय नुमाइंदों की माने, स्थानीय बाशिंदों की भाषा में बात करें तो क्षत्रियवाद हावी हो गया। ये क्षत्रियवाद है जिसका इल्जाम अब योगी आदित्यनाथ के ऊपर लग रहा है। ये क्षत्रियवाद है जो उनके चाहे अनचाहे उनकी प्रशासनिक क्षमताओं को लगातार कमजोर बता रहा है। मैं नहीं बात करूंगा रॉबर्ट्सगंज जिले से आने वाले अपना दल के उस विधायक की जिसने ये कहा कि इनको सीखते सीखते 5 बरस लग जाएंगे और तब तक मुख्यमंत्रित्व तो काल बीत जाएगा। खनन में धंधा हो रहा है जिसे मुख्यमंत्री रोक नहीं पा रहे। मैं नहीं बात करूंगा इनके ही सहयोगी राजभर साहब की जो कहते हैं कि सहयोगी दलों की नहीं सुनी जाती। ये सब सियासी मसले हैं, ये सब प्रशासनिक मसले हैं, मुख्यमंत्री जाने, उत्तर प्रदेश की जनता जाने। लेकिन जहां सीधे-सीधे कानून की व्यवस्था को बधिया करने का काम चल रहा है, वहां पर सब कुछ जानकर भी चुप कैसे रहा जाए।
देखिए, ये नजारे हैं विधायक जी और मीडिया के बीच झगड़े के, और उसके बाद कुछ ठोस तथ्यों पर बात कर ली जाए। तथ्य जो योगी आदित्यनाथ की सरकार की ही बनाई कमेटियों के जरिए सामने आए, सामने आए, लेकिन कार्रवाई नहीं हुई। एडीजी राजीव कृष्ण, उनके नेतृत्व में गठित हुई SIT, जिसने 24 घंटे के अंदर रपट दाखिल की। इसका क्रम देखिए, मीडिया में चीजें आती हैं, मुख्यमंत्री के आवास के सामने आत्मदाह की कोशिश होती है, उस कोशिश के बाद थोड़ा बहुत संज्ञान लिया जाता है, मामले को दबाने की कोशिश होती है, फिर उसी रात पीड़िता के पिता को जेल में वो मर जाता है, उसकी जांच चल रही है। कोर्ट ने कहा है कि अगर लाश अभी तक उसको ठिकाने नहीं लगाया गया है, जलाया नहीं गया है, तो उसको सुरक्षित रखा जाए। फिर बवाल शुरू होता है, फिर विधायक जी की सफाई आती है, फिर कहा जाता है कि कोर्ट में जब सुनवाई हुई थी तब तो कुछ और बयान दिया गया था, फिर सामने आता है कि तहरीर बदल दी गई, फिर सामने आता है कि विधायक जी के जो प्रतिद्वंदी थे उनके नाम एफआईआर में लिखवा दिए गए और चूंकि वो मामले में लिप्त नहीं थे इसलिए उनको जमानत मिल गई। फिर विधायक जी की पत्नी सामने आती हैं, फिर टीवी पर झूठे किस्म की अदालतें लगती हैं जिसमें दावे और प्रतिदावे होते हैं, नहीं होता है तो सिर्फ न्याय। माइकों से भागते हुए सरकारी नुमाइंदे कोई तसल्ली बख्श जवाब नहीं दे पाते हैं। तथ्यों की बात कर रहा था, जो अब सरकार ने किया है अपना दामन बचाने के लिए वो है सीबीआई जांच की संस्तुति। इसके अलावा विधायक कुलदीप सिंह सेंगर के खिलाफ गैंगरेप और पीड़िता के पिता से मारपीट का मुकदमा दर्ज। थाना माखी, ये माखी ही है जहां की प्रधानी ने कुलदीप सिंह सेंगर और उनके परिवार को इतना मजबूत बनाया। धाराएं कौन सी हैं? आईपीसी की तीन सौ तिरसठ, तीन सौ छाछठ, तीन सौ छिहत्तर, पांच सौ छह और पॉस्को एक्ट, क्योंकि वो लड़की नाबालिग है। इसके अलावा तीन अप्रैल को हुई मारपीट और पीड़िता के पिता की मौत के मामले में दर्ज सभी केसों की जांच सीबीआई से करवाने की संस्तुति। सफीपुर के सीओ कुंवर बहादुर सिंह को सस्पेंड कर दिया गया। पीड़िता के पिता के इलाज में कोताही बरतने वाले Unnao के दो emergency medical officer doctor D K Dwivedi और डॉक्टर प्रशांत उपाध्याय को सस्पेंड कर दिया गया। Ortho surgeon doctor Manoj Kumar, surgeon doctor GP Sajan और ईएमओ डॉक्टर गौरव अग्रवाल के खिलाफ अनुशासनात्मक कार्रवाई के निर्देश और पीड़ित परिवार को सुरक्षा देने का फैसला। इस वक्त स्क्रीन पर आपको जो नजर आ रहा है वो एफआईआर है। एफआईआर जिसके लिए बाकायदा सुप्रीम कोर्ट का निर्देश है सीआरपीसी के तहत कि किसी भी पीड़ित की एफआईआर को हर हालत में बिना कतर ब्योंत के, बिना किंतु परंतु के जरूर दर्ज किया जाए। आखिरकार अदालती हस्तक्षेपों के बाद, आखिरकार मीडिया में धुलाई के बाद सरकार को चेतना पड़ा, एफआईआर दर्ज हुई।
और उसके बाद उठे सवाल कि जब एफआईआर दर्ज हो गई है तो माननीय विधायक कुलदीप सिंह सेंगर को गिरफ्तार क्यों नहीं किया गया। स्क्रीन पर आपको नजर आ रहे हैं उत्तर प्रदेश के डीजीपी। मैं जब भी डीजीपी को देखता हूं तो मुझे उत्तर प्रदेश का गेस्ट हाउस कांड याद आता है। उस वक्त जनाब की पोस्टिंग लखनऊ में ही थी, पर वो मामला फिर कभी। प्ले करिए वीडियो।
जैसा कि आपको बताया गया, हम लोगों ने जो माननीय विधायक के विरुद्ध जो बलात्कार का आरोप लगाया गया है, जो चार एक्यूज को भी सम्मान अगर दे रहे हैं आप विधायक होने के कारण, तो मैं समझता हूं कि कोई नहीं, अभी दोषी मुक्त दोषी नहीं करार किए गए हैं। वो एक आरोप लगा है और उस आरोप की जांच, उसकी विवेचना हमने सीबीआई को दे दिया है और सीबीआई अब उसको गुण दोष के आधार पर गुण दोष के आधार पर निर्णय लेगी कि उसे गिरफ्तार, उनको गिरफ्तार करना है या नहीं करना है।
गुण दोष के आधार पर निर्णय होगा, ठीक कहना है डीजीपी साहब का। अभी तो आरोप ही लगे हैं, अभी कुछ सिद्ध नहीं हुआ है, तो विधायक को इज्जत देने में क्या दिक्कत है, माननीय कहने में क्या दिक्कत है? दिक्कत माननीय कहने में नहीं है, दिक्कत प्रथम दृष्टया सबूतों के हिसाब से कार्रवाई न करने में है। Unnao में SIT ने लोगों से संपर्क किया, विधायक के लोगों के बयान लिए। 11 जून 2017 को पीड़िता गायब हुई थी। मां ने सूचना दी, पुलिस रेड में पीड़िता को औरैया से बरामद किया गया। पीड़िता ने कोर्ट में बयान दिया, दो लोगों को गिरफ्तार किया गया। पीड़िता ने कोर्ट में बयान में विधायक का नाम नहीं बोला था। ये मैं क्या कह रहा हूं, ये वो तर्क हैं जो पुलिस ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में रखे। फिर बताया पुलिस ने कि पीड़िता के चाचा बाद में लड़की को लेकर दिल्ली चले गए और 17 अगस्त 2017 को नए सिरे से पीड़िता ने शिकायत दी, जिसमें विधायक का नाम लिया गया। चूंकि कोर्ट वाले बयान में विधायक का नाम नहीं था, इसलिए पुलिस ने कार्रवाई नहीं की। बाद में पीड़िता के पिता के साथ मारपीट हुई, कारागार के लोगों के खिलाफ आरोप थे, इसमें अलग-अलग जांचें शुरू हुई। एक जांच डीआईजी जेल ने की, जांच में पाया गया कि ठीक से जेल में इलाज नहीं मिला, जिला अस्पताल ले जाने की बात कही गई थी लेकिन लापरवाही की गई, लिहाजा डॉक्टरों पर एक्शन लिया गया। अब आगे की जांच सीबीआई को और गिरफ्तारी भी वही करेगी। अब ये यूपी पुलिस का आखिरी जुमला है अपने बचाव में, और ये भी कह रही है कि पीड़िता के परिवार को सुरक्षा दे दी गई है। सुरक्षा जो काम होता है सरकारों का, और सरकारें हमें आपको ये सुरक्षा देने में कोताही न बरतें, इसलिए न्यायपालिका भी है। एंटर न्यायपालिका, हाई कोर्ट इलाहाबाद, तारीख 12 अप्रैल, सुनवाई हुई, चीफ जस्टिस की बेंच ने की। भोसले साहब ने उत्तर प्रदेश सरकार से रिपोर्ट तलब की थी। रिपोर्ट पहुंची तो हाई कोर्ट को गुस्सा आया, सरकार को जमकर फटकार लगाई। फिर सवाल पूछा कि विधायक अब तक गिरफ्तार क्यों नहीं हुआ। आदेश दिया एक घंटे में विधायक को गिरफ्तार करिए, दोबारा आइए, दो बजकर बीस मिनट पर सुनवाई होगी। लंच बाद फिर सब जुटे, मगर नहीं जुटे तो सरकार के ऐसे तर्क जो संतुष्टि दे सकें माननीय कोर्ट को। सरकार ने कहा विधायक के खिलाफ पर्याप्त सबूत नहीं है, जो भी कार्रवाई हो रही है सब कानून के मुताबिक है। अब कोर्ट ने फैसला सुरक्षित कर लिया है। तेरह अक्टूबर, माफ कीजिए, तेरह अप्रैल दोपहर दो बजे हाई कोर्ट फैसला सुनाएगा। हाई कोर्ट से ऊपर सुप्रीम कोर्ट, वहां पर भी एक याचिका दाखिल की गई है। हाई कोर्ट का फैसला सुरक्षित है। हम सुरक्षित हैं, आप सुरक्षित हैं, देश सुरक्षित है। सुरक्षित वो मौलवी भी था जो कुछ रोज पहले डीटीसी की बस में चढ़ा था। वो सुरक्षित तब तक था जब तक उससे उसकी देशभक्ति साबित करने को नहीं कहा गया। उससे कहा गया कि हिंदुस्तानी हो तो साबित करो। उससे कहा गया कि जय श्री राम और जय माता दी के नारे लगाओ। उसने नारे लगाए, वो फिर भी पिटा। पूरा देश कहीं कोई किसी को पीट रहा है, कोई पिट रहा है। केरल में जाइए तो वहां पर संघ के कार्यकर्ता मारे जा रहे हैं, बंगाल में जाइए तो वहां पे टीएमसी के लोग गुंडई कर रहे हैं, बाकी राज्यों में जाइए तो भाजपा वालों का ऐसा ही जलवा नजर आ रहा है। इस हमाम में सब नंगे हैं और इन नंगों को चुनने वाले हम और आप हैं। The Lallantop dot com, लोकतंत्र की आवाज़। कमेंट बॉक्स में अपनी राय से ज़रूर अवगत कराइए। गुस्सा नहीं आता और गुस्सा आता है तो उसे ऐसे ही जाया क्यों हो जाने देते हो।